Hello friends, welcome to Automation and Robotics YouTube channel. You are with the Tech Talk with Lalitesh. So आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि हम AUTOCAD में हैश एंड GRADIENT कमांड्स कैसे यूज करते हैं। तो दोनों कमांड्स काफ़ी यूजफुल कमांड्स होती हैं जो हम लोग यूज करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक करें एंड आप शेयर कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, प्रीवियस AUTOCAD के वीडियोज़ भी आपको काफ़ी पसंद आ रही होंगे। हम लोग टू डायमेंशन में कैसे ड्राइंग बनाते हैं उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताने जा रहा हूँ हैश कमांड कैसे यूज करते हैं। तो सबसे पहले लेट सपोज मैंने एक रेक्टेंगल बनाया और रेक्टेंगल मैंने इस तरीके से रेक्टेंगल या स्क्वायर बना लिया, राइट। तो हम किस तरीके से हैश कमांड यूज करते हैं, जैसे रेक्टेंगल बनाया, मुझे इसके अंदर हैश कमांड इम्प्लीमेंट करना है तो कैसे करना है उसके लिए आप कमांड टाइप करेंगे हैश, एंटर करेंगे। देन सबसे पहले यहाँ पर आप पूछ रहा है कि आप ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे। ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करने के बाद देन आप पैटर्न यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मुझे ये पैटर्न चाहिए, ये पैटर्न चाहिए, जो भी पैटर्न आपको अच्छा लग रहा है आप सिलेक्ट कर लेंगे और आप यहाँ पर यूज कर लेंगे। जैसे ये पैटर्न हो गया, आपके डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग तरह से पैटर्न हैं, आप यूज कर सकते हैं। देन आप यहाँ क्लिक कर देंगे तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर हैश कमांड का यूज करके एक पैटर्न इम्प्लीमेंट किया। सेम इसी तरीके से क्या होता है कि GRADIENT कमांड होती है, इसमें एक पैटर्न आता है हैश कमांड में। GRADIENT में क्या है, जैसे मैंने एक सर्कल ले लिया रैंडमली किसी भी रेंज का और मैं GRADIENT कमांड यूज करना चाहता हूँ तो G R A D I E N T command है, एंटर करेंगे। Now asking about the object. तो देखिए जैसे ही GRADIENT कमांड पे आ गए तो ऊपर यहाँ पर कुछ ऑप्शंस जनरेट हो रहे हैं आपके लिए। तो आपको क्या करना है, पहले ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, देन यहाँ से आपको किस तरह का GRADIENT बनाना है आप यहाँ से स्पेसिफाई कर सकते हैं। आपको जो भी ऑप्शन ठीक लग रहे हो आप ले सकते हैं। किसके लिए, GRADIENT के लिए। GRADIENT में सॉलिड कलर आता है जो कि हमने यहाँ से लिया, और हैश में जनरली एक पैटर्न होता है जो आप यूज करते हैं। तो आप देखेंगे तो GRADIENT में क्या है, सॉलिड कलर आता है और हैश में क्या एक पैटर्न आता है। जैसे मुझे हैश फिर से कमांड लेना है, HATCH जाएंगे, एंटर, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट करेंगे, देन आप यहाँ से पैटर्न ले सकते हैं। जैसे मेरे को ये पैटर्न अच्छा लग रहा है, आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं क्योंकि इसमें ऑलरेडी एक पैटर्न बना हुआ है। तो पहले मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, देन आपको बताता हूँ हैश कमांड आप कैसे यूज करेंगे। आप यहाँ से ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से फिर आप पैटर्न उठा सकते हैं। जैसे मैंने ये लिया, अभी इसमें थोड़ा सा लाइनिंग वगैरह ज़्यादा दिखाई दे रहा है इसीलिए मैं यहाँ से चेंज कर रहा हूँ। जैसे ये देखिए एक पैटर्न हमने यहाँ से चेंज किया।
तो आप क्या कर सकते हैं, बेसिकली स्पेसिफाई कर सकते हैं कोई भी पैटर्न हैश के थ्रू, और आप ये कमांड क्या कर सकते हैं, इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो ये बेसिकली दो कमांड हैं जो कि हैश एंड ये GRADIENT कमांड है। एक बार फिर से देख लीजिए, मैं जैसे हैश कमांड यूज करना चाहता हूँ, देन सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, और आप यहाँ से पैटर्न यूज कर सकते हैं जो आपको पैटर्न ठीक लग रहा हो, राइट। इस तरीके से आप पैटर्न ले सकते हैं। तो इनका यूज करते हैं हम, कोई नॉच बनाना हो, नोड बनाना हो, जंक्शन दिखाना हो ड्राइंग के अंदर, उसके लिए हम hash and gradient commands use करते हैं। तो बाकी आप एस्केप से बाहर आ सकते हैं, जिससे कि आपको ये पता चल जाएगा कि इस तरीके से हमने ये कमांड्स यूज किए हैं। जैसे मैंने एक सर्कल और ले लिया और यहाँ पर मुझे एक नॉच बनाना है और उसके लिए मैं क्या करना चाहता हूँ, GRADIENT लूँगा। तो जी आर ए जो कमांड है, देन आप ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आपको जो भी पैटर्न ठीक लग रहा हो उस तरह का आप यहाँ से ले सकते हैं। तो दिस इज GRADIENT जो सॉलिड कलर है एंड कोई पैटर्न है तो वो हमारा हैश के थ्रू होता है। सो होप ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। So thanks for watching my videos. आगे वीडियोज़ के लिए लगातार मेरे चैनल को फॉलो करते रहें, वीडियोज़ को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। So thanks for watching my videos. Thank you.